नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल यादव और आप सभी का स्वागत है Invest Right की एक नई वीडियो में। आशा करता हूं आप सभी लोग कुशल मंगल होंगे। दोस्तों आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो है top three mid cap mutual funds for lumpsum. अगर आप लोग भी इस गिरावट में, क्योंकि अभी हमने देखा है कि मार्केट में गिरावट हमें काफ़ी देखने को मिली है, अगर आपके पास कुछ एक्सेस पैसा है और आप इस पैसे को लंबे समय के लिए यानी कि आठ से दस साल के लिए lumpsum निवेश करना चाहते हैं तो आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं Midcap mutual funds आपको बताऊंगा जिनकी पास्ट परफॉर्मेंस हमने देखी है बहुत ही शानदार हमें देखने को मिली है। तो अगर आप लोग कुछ पैसा लंबे समय के लिए निवेश करना चाहते हैं तो वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखिएगा और समझिएगा, क्योंकि यहाँ एक एक चीज़ मैं आप सभी को समझाऊंगा बिल्कुल सिंपल भाषा में। आइए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। देखिए कुछ टॉपिक हैं जिन पर मैं बात जरूर आपसे करना चाहूँगा, कुछ पॉइंट हैं। क्या अभी lumpsum का सही समय है? देखिए इसको हम चेक कर सकते हैं क्या अभी सही समय है, क्योंकि lumpsum निवेश का सही समय हम तभी कहेंगे जब मार्केट में हमें गिरावट देखने को मिलेगी, क्योंकि गिरावट के टाइम पे अगर हम lumpsum निवेश करते हैं इस समय पर हमें यूनिट्स ज़्यादा मिलती हैं, क्योंकि म्यूचुअल फंड में देखिए जब हम पैसा निवेश करते हैं तो हमें यूनिट्स मिलती हैं, तो जितने कम एन ए वी पर हम पैसा निवेश करेंगे उतने ही ज़्यादा यूनिट्स हमें मिलती हैं। तो बिल्कुल अगर इस समय मार्केट में गिरावट है तो ये lumpsum निवेश के लिए हमारे लिए बेस्ट टाइम हम इसको कह सकते हैं। आप देख सकते हैं nifty फिफ्टी अभी माइनस टेन परसेंट पे है, nifty next fifty minus thirteen है और nifty mid cap minus eleven percent तक हमें देखने को मिल रही है। तो वाकई ये टाइम lumpsum निवेश के लिए हम कह सकते हैं कि काफ़ी बढ़िया है। lumpsum निवेश करने से पहले आप ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखें कि अपने लिए एक इमरजेंसी फंड हर समय आप बचा कर रखें, उसको कभी भी lumpsum निवेश ना करें, क्योंकि मार्केट का कुछ पता नहीं है, आज घट रही है, कल बढ़ रही है, परसों फिर से घट जाएगी। तो ऐसा ना हो कि हमारा कुछ इमरजेंसी पैसा और हम उसको निवेश कर दें। डाइवर्सिफिकेशन ज़रूरी है पैसे का, ऐसे फंड में निवेश करें जो काफ़ी सारे सेक्टर्स में आपके पैसे को डाइवर्सिफाइड करें, और अपने रिस्क को ना भूलें कि कितना रिस्क आप मार्केट का कितना रिस्क आप ले सकते हैं, उसी के हिसाब से फंड चूज करें, उसी में आप lumpsum निवेश करें। देखिए आज की वीडियो में हम लोग मिड कैप फंड्स देखेंगे। अब मिड कैप फंड्स क्या होते हैं? मिड कैप फंड्स हमारे पैसे का मिनिमम पैंसठ परसेंट हिस्सा डेढ़ सौ कंपनियों में निवेश करते हैं। कौन सी डेढ़ सौ कंपनी होती है? देखिए शुरू की जो टॉप हंड्रेड कंपनी है वो तो हमारी लार्ज कैप होती है, उसके बाद की जो डेढ़ सौ कंपनियां होती है वो हमारी मिड कैप होती है। तो हमारा जो मिनिमम पैंसठ परसेंट पैसा होगा वो टॉप हंड्रेड के बाद की जो डेढ़ सौ कंपनियां होंगी उन्हीं में निवेश किया जाएगा, उन्हीं में से फंड मैनेजर कंपनियां चूज करेंगे और उन्हीं में हमारा मिनिमम सिक्सटी फाइव ये सेवेंटी सेवेंटी फाइव जहां तक भी फंड मैनेजर चाहे निवेश कर सकते हैं। तो इन कंपनियों में पैसा निवेश होता है। बाकी फंड्स में आपको बताता हूं कि कौन से फंड्स हैं जिनकी परफॉर्मेंस अच्छी है और जिनमें हमें लग रहा है कि हाँ ये हमें अच्छे रिटर्न्स बनाकर कंपनियां दे सकती हैं। देखिए Motilal Oswal mid cap fund है, काफ़ी शानदार फंड है मिड कैप कैटेगरी का। Expense ratio point five seven percent का है। एक्सपेंस रेशियो वो खर्चे होते हैं जो हमसे चार्ज किए जाते हैं। फंड साइज बीस हज़ार छप्पन करोड़ रुपए का है, दस साल नौ महीने पुराना ये फंड है। ठीक है, देखिए रिटर्न्स पर बात करते हैं। पिछले एक महीने में माइनस रिटर्न्स हमें देखने को मिले, नेगेटिव रिटर्न्स मिले हैं, क्योंकि मार्केट में काफ़ी गिरावट थी तो हमें देखा है हमने काफ़ी फंड्स में हमें काफ़ी नेगेटिव रिटर्न्स देखने को मिले हैं। लेकिन अगर हम थोड़ा सा लंबे समय की बात करें, क्योंकि देखिए हम जब lumpsum निवेश करेंगे तो हम एक महीने छः महीने के लिए या एक साल दो साल के लिए नहीं करेंगे, हम करेंगे आठ से दस साल के लिए। अगर आप पिछले पाँच साल के रिटर्न देखें तो तैंतीस परसेंट से भी ज़्यादा के रिटर्न्स हैं। अगर पिछले दस साल के औसत रिटर्न्स देखें तो इक्कीस परसेंट से भी ज़्यादा के रिटर्न्स मोतीलाल ओसवाल मिड कैप ने अपने इन्वेस्टर्स को बनाकर दिए हैं। निवेश करके पैसे को थोड़े टाइम के लिए आपको छोड़ देना है। ऐसा नहीं है कि आप तीन महीने छः महीने की गिरावट आपने देखी, आप घबरा गए और आपने पैसे विड्रॉल कर लिए, तब आपको ये रिटर्न्स नहीं मिलेंगे। इस तरह के रिटर्न्स चाहिए तो थोड़ा सा लंबे समय तक आपको मार्केट में रुकना होगा। पैसा निवेश करके थोड़ा सा उसको टाइम दीजिए। देखिए आप यहाँ डाइवर्सिफिकेशन भी देख सकते हैं, इधर से आ जाता हूँ, क्लियर दिखेगा आपको। देखिए जो येलो वाला पार्ट आप देख रहे हैं ये मिड कैप है। मिड कैप में कितना निवेश है? इकहत्तर पॉइंट नाइन, यानी कि लगभग बहत्तर परसेंट आपका पैसा मिड कैप स्टॉक्स में निवेश किया गया है। सेबी का नियम है कि पैंसठ आपको करना ही है, वो मिनिमम है, तो इन्होंने काफ़ी बढ़िया रखा है, यहाँ लगभग बहत्तर परसेंट रखा है। लार्ज कैप मैंने स्टार्टिंग में बताया था, टॉप हंड्रेड कंपनियां लार्ज कैप में होती हैं, उसमें तेईस पॉइंट आठ चार परसेंट का निवेश है। सेक्टर्स आप देख सकते हैं, ऑटोमोबाइल का सेक्टर है, टेक्नोलॉजी है, कैपिटल गुड्स है और कंज्यूमर डिस्क्रिशनरी है। इनमें आपका पैसा डाइवर्सिफाई करके निवेश किया जा रहा है। बाकी होल्डिंग्स भी हैं, कोफोर्ज है, कल्याण ज्वेलर्स है, पॉलीकैब है, परसिस्टेंट सिस्टम लिमिटेड है। ये कुछ टॉप की होल्डिंग्स हैं, ये कुछ टॉप के सेक्टर्स हैं, इनमें पैसा निवेश आपका किया जा रहा है। लॉन्ग टाइम में रिटर्न्स आपने देखे पिछले दस साल में कितने मिले, इक्कीस परसेंट से ज़्यादा के मिले। फंड काफ़ी बढ़िया है, लॉन्ग टाइम में अच्छे रिटर्न्स बनाकर दे सकता है। अगला फंड अगला फंड है दोस्तों एच डी एफ सी की तरफ से H D F C mid cap opportunities fund. काफ़ी बढ़िया फंड है, काफ़ी फेमस ये फंड है। इसका आइडिया आपको इसके फंड साइज से लगेगा। पिछहत्तर हजार करोड़ से भी ज़्यादा का निवेश लोगों ने इस म्यूचुअल फंड में किया हुआ है। अब कुछ तो बात होगी इस म्यूचुअल फंड में जो इतना पैसा लोगों ने निवेश किया है। Expense ratio point seven four percent का है, ठीक है। ग्यारह साल दस महीने पुराना ये फंड है। पिछले एक महीने और तीन महीने में रिटर्न्स देखेंगे तो इस फंड के भी नेगेटिव ही मिलेंगे, लेकिन अगर आप लॉन्ग टाइम के रिटर्न्स देखेंगे पाँच साल और दस साल के तो काफ़ी शानदार है। पाँच साल में अट्ठाईस परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न्स हैं। पिछले दस साल में लगभग उन्नीस परसेंट के रिटर्न्स इस म्यूचुअल फंड ने बनाए हैं। आगे बढ़ते हैं, देखिए येलो वाला पार्ट मिड कैप, कितना निवेश है मिड कैप में? छियासठ पॉइंट छह परसेंट का निवेश मिड कैप में रखा गया है। स्मॉल कैप में सत्रह पॉइंट छह चार रखा गया है और लार्ज कैप में सात पॉइंट आठ छह परसेंट का निवेश रखा गया है। बानवे परसेंट पैसा हमारा इक्विटी में निवेश है। बाकी का जो पैसा है कुछ पैसा डेट में या कैश रिलेटेड इंस्ट्रूमेंट्स में रखा जाता है, यानी कि कैश भी कंपनी होल्ड कर सकती है, ठीक है।
सेक्टर्स देख लेते हैं, फाइनेंस, हेल्थ केयर, टेक्नोलॉजी और कैपिटल गुड्स जैसे सेक्टर में पैसा डाइवर्सिफाई होगा। टॉप की होल्डिंग्स देख सकते हैं, मैक्स फाइनेंस है, the Indian hostel company limited है, the federal bank है और I P C A laboratories limited है। इन कंपनियों में पैसा आपका निवेश किया जाएगा। ये इसकी टॉप की होल्डिंग्स हैं। फंड ये भी शानदार है और रिटर्न्स भी पिछले दस साल में उन्नीस परसेंट से ज़्यादा के इस फंड ने बनाए हैं। अगले फंड पर बात करते हैं। थर्ड फंड है हमारा, लास्ट फंड है निपॉन इंडिया ग्रोथ फंड। ये निपॉन इंडिया की तरफ से है, मिड कैप फंड, काफ़ी शानदार ये भी फंड रहा है। देखिए फंड साइज तैंतीस हज़ार नौ सौ बाईस करोड़ का है। यहाँ पर expense ratio zero point seven nine percent का, ये थोड़ा सा ज़्यादा लग रहा है बाकी फंड से अगर आप कंपेयर करेंगे। बाकी फंड की परफॉर्मेंस इस फंड की भी काफ़ी शानदार हमने देखी है। देखिए रिटर्न्स पर बात करते हैं, पिछले एक महीने तीन महीने के रिटर्न्स छोड़ते हैं, लंबे समय के देखते हैं। पिछले पाँच साल के रिटर्न्स उनतीस पॉइंट सात परसेंट के हैं और पिछले दस साल के रिटर्न्स अठारह पॉइंट सात दो परसेंट के, अठारह परसेंट से भी ज़्यादा के रिटर्न्स पिछले दस साल में इस फंड ने भी जनरेट किए हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए इक्विटी में यहाँ सत्तानवे पॉइंट दो सात परसेंट का निवेश है। येलो वाला पार्ट आप देखेंगे मिड कैप का है, छियासठ पॉइंट छह एक परसेंट का निवेश मिड कैप में है, बाकी बारह पॉइंट आठ परसेंट का निवेश स्मॉल कैप में है और सत्रह पॉइंट आठ छह परसेंट का जो निवेश है वो लार्ज कैप में है। टॉप की होल्डिंग्स आप देख सकते हैं, पावर फाइनेंस है, परसिस्टेंट सिस्टम है, बी एस ई लिमिटेड है और ये चोलामंडलम फाइनेंस होल्डिंग्स लिमिटेड है। सेक्टर्स आप देख सकते हैं, फाइनेंस है, सर्विसेज है, हेल्थ केयर है और ऑटोमोबाइल है। सेक्टर्स भी बढ़िया हैं, डाइवर्सिफिकेशन फंड का काफ़ी शानदार हमें देखने को मिलता है। रिटर्न्स एक बार फिर से देखते हैं, पिछले दस साल के जो औसत रिटर्न्स थे अट्ठारह परसेंट से ज़्यादा के रहे हैं। तो lumpsum निवेश के लिए फंड्स काफ़ी शानदार हैं। अब lumpsum निवेश से कितना पैसा फ्यूचर में बनाया जा सकता है, देखिए रिटर्न्स तो हम फिक्स नहीं कह सकते, लेकिन हम एग्जाम्पल के लिए अगर औसत मानकर चले, मान लीजिए इस समय पर कोई भी एक लाख रुपए lumpsum कर देता है किसी मिड कैप में, एक लाख रुपए, हम ड्यूरेशन मान लेते हैं कि हम अगले पंद्रह साल के लिए निवेश कर रहे हैं, पंद्रह साल के लिए रिटर्न्स अगर हमें फ्यूचर में सोलह के आसपास भी मिल गए, लगभग लगभग सोलह रख लेते हैं, चलिए, तो आप देख सकते हैं जो एक लाख रुपए हैं आपके वो बढ़कर नौ लाख तेरह हजार रुपए तक बन सकते हैं। रिटर्न्स हमने देखे हैं कि अट्ठारह परसेंट से ज़्यादा ही हमें तीनों फंड्स में मिले थे। यहाँ हमने एग्जाम्पल के लिए लगभग सोलह परसेंट रखे थे, बल्कि सोलह से भी मैंने कम ही रखे थे, तो भी एक लाख रुपए की वैल्यू बढ़कर हमने देखी नौ लाख से ज़्यादा हमें देखने को मिली। वहीं अगर आप कंपाउंडिंग की पावर देखेंगे, आप इसकी ड्यूरेशन और बढ़ाएंगे, मान लीजिए आपने अगले पच्चीस साल के लिए एक लाख रुपए छोड़ दिए, रिटर्न्स आपको थोड़े से लॉन्ग टाइम में बढ़कर मिले, मान लीजिए आपको सत्रह के आसपास रिटर्न्स मिल गए, तो जो एक लाख रुपए हैं वो आपके बढ़कर इक्यावन लाख रुपए भी बन सकते हैं। ज़रूरत है पेशेंस के साथ निवेश करने की। बाकी ये देखिए फिक्स रिटर्न्स तो नहीं कह सकते, रिटर्न्स म्यूचुअल फंड में कम या ज़्यादा हो सकते हैं।
तो दोस्तों यही आज की वीडियो का टॉपिक था कि किस तरह से आप लॉन्ग टाइम के लिए एक अच्छे म्यूचुअल फंड चूज करके उसमें lumpsum निवेश कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि टॉपिक आपको पूरी तरह से क्लियर हुआ होगा। फिर भी कोई कंफ्यूजन हो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, रिप्लाई मैं आपको ज़रूर करूंगा। बाकी रिकमेंडेशन नहीं है, केवल एजुकेशनल पर्पस वीडियो आप लोगों के लिए बनाई गई है, क्योंकि म्यूचुअल फंड का जो भी निवेश है बाजार जोखिमों के अधीन होता है। बाकी वीडियो पसंद आई हो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं इसको भी सब्सक्राइब आप ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।